हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आप सभी का Mishra Education में स्वागत है। और सबसे पहले मैं आपको हैप्पी न्यू ईयर विश करना चाह रहा हूं कि आपका ये नया साल बहुत अच्छा जाए। 2020 की जो बुरी यादें हैं वो इस साल मिट जाएं और आपको इस साल सक्सेसफुल एक ईयर मिले। तो हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं UPPSC के GIC लेक्चररशिप के लिए जो पोस्ट आई है उसमें फिज़िक्स सब्जेक्ट के लिए। तो हमने पिछले वीडियो में ये बात की कि सिलेबस किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब हमारे सिलेबस में क्या-क्या इंक्लूडेड है और किस चीज़ को कहाँ तक हमें पढ़ने की ज़रूरत है। तो ये जो वीडियो आज पहली बार देख रहे हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि वो पहले का वीडियो ज़रा उसको एक बार देख लें, उससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि हमें किस टॉपिक पर कहाँ तक फोकस करने की ज़रूरत है। यानी कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिसको हम ग्रेजुएशन लेवल तक पढ़ने जाएंगे और कुछ टॉपिक हम इंटर लेवल तक के सिलेबस पढ़ के उसे हम एग्ज़ाम में कर लेते हैं। अच्छा, आज के जो लेक्चर का आपको मटेरियल है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको उपलब्ध रहेगा, जिसमें आपको लिंक नीचे दी गई है, आप वहाँ से जाके आप वहाँ से notes डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिर्फ आपको यहाँ एक बार वीडियो देखने की ज़रूरत है और आपको स्टडी मटेरियल आपको टेलीग्राम से मिल जाएगा, या मैं गूगल ड्राइव पर भी अपलोड कर दूंगा, जिससे आपके लिए आसान हो। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग, और मैं शुरुआत करूँगा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक से, क्योंकि हमें अपने आप को इसमें ढालना है और तो शुरुआत अगर हम थोड़ा सा टफ टॉपिक से कर देंगे तो हमारे लिए चैलेंजिंग हो जाता है। तो पहले हम लोग थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक से चलते हैं और उसके बाद हम लोग और जो डेंस जिसमें काफ़ी हमें मेहनत की ज़रूरत है हम उसको बाद में करेंगे। तो मैंने चूज़ किया है, मुझे ऐसा लगता है कि इलेक्ट्रिसिटी एंड जो मैग्नेटिज्म का यहाँ पे पार्ट है, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म का, वो इंटरेस्टिंग होने वाला है और उससे क्वेश्चंस भी बन सकते हैं। एज आप सभी जानते होंगे कि ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आपके पास सिलेबस उपलब्ध होगा, नहीं उपलब्ध है तो आप भी हमारे वेबसाइट से इसे हमारे साइट से इसे अपलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल से। अदरवाइज़ आपके UPPSC के वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, आप वहां से कर सकते हैं, जैसा भी आपको सुविधा पड़े। तो हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहला जो उसमें हेडिंग है, ये आप देखेंगे इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म में, तो मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी डाल रहा हूँ अकॉर्डिंग टू गिवन सिलेबस, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी में जो पहला टॉपिक है वो है Gauss's law and its application. तो Gauss's लॉ इट्स एप्लीकेशन ये तो टॉपिक दे दिया, लेकिन अब इसके पीछे कुछ साइलेंट आपको टॉपिक मिलेंगे।
जैसे कि अगर आप गॉस लॉ को, अगर Gauss's law of इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को अगर ध्यान से सोचें तो गॉस लॉ क्या करता है, हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए एक तरीका देता है, एक थ्योरम देता है जिससे हम इलेक्ट्रिक फील्ड इजीली निकाल सकते हैं। या नंबर ऑफ फ्लक्स उसने डिसाइड कर दिया कि क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट होने वाला, जहां क्यू आपका विद सिस्टम में टोटल चार्ज, यानी जो आप गॉसियन सरफेस लेते हैं उसके इनसाइड में टोटल चार्ज। तो यहाँ पे आप समझने वाली बात है कि यहाँ चार्ज हमें जानने की जरूरत है। साथ ही साथ अगर आप गॉस लॉ के एप्लीकेशन पढ़े होंगे या ऑब्वियसली पढ़े होंगे तो उसमें आपने देखा होगा कि हमें charge distribution की ज़रूरत पड़ती है ना। कभी हमें कहते हैं कि किसी इनफाइनाइट लाइन charge distribution की वजह से पॉइंट, किसी पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो कभी हमें किसी प्लेन शीट की, चार्ज प्लेन शीट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो ये सारी चीज़ें हमें एक बात बताती है कि यहाँ पे कुछ हिडन सिलेबस है। दैट मीन्स हमें थोड़ा सा पहले जाना पड़ेगा और जानना पड़ेगा चार्ज और charge distribution, और थोड़ी सी बात हम इलेक्ट्रिक फील्ड की करेंगे, तब हम ये समझ पाएंगे कि हम गॉस लॉ का यूज़ करें। क्योंकि हमें अगर इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फ्लक्स का नॉलेज नहीं होगा तो गॉस लॉ का हम यूज़ कैसे करेंगे। तो ये शॉर्ट रिवीजन मैंने, क्योंकि आप लोग सभी लोग एमएससी पास आउट हैं, तो ये सिर्फ एक शॉर्ट रिवीजन है ताकि हमारा जो पीछे बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा क्लियर हो जाए, ताकि हम जब गॉस लॉ का एप्लीकेशन करने जाएं तो ये समझ में आए। तो मैं शुरुआत कर रहा हूँ गॉस लॉ के एप्लीकेशन के लिए चार्जेस से, starting from the very basic topic charge. चलिए, तो चार्ज क्या होता है? चार्ज यानी आवेश। तो हम बचपन में क्या करते हैं, ये सारे एक्सपेरिमेंट आप पढ़ाते होंगे कि हम बचपन में कॉम को हेयर में रब करते हैं और स्मॉल पीसेस ऑफ पेपर को अट्रैक्ट करते हैं। तो ये क्या होता है, बॉडी पर एक प्रॉपर्टी आ जाती है जिसकी वजह से वो स्मॉल पीसेस ऑफ पेपर को अट्रैक्ट करता है, जिसे हम लोग चार्ज का नाम देते हैं। ठीक है, तो चार्ज एक क्या है, चार्ज एक, एक हम किसी भी ऑब्जेक्ट की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। चार्ज एक क्या है, किसी भी बॉडी की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, यानी बॉडी में निहित एक क्या है, गुण है, जिससे ये क्या करता है, हम थोड़ा सा स्टैंडर्ड डेफिनेशन बोलें तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों प्रोड्यूस कर सकता है। अगर वो चार्ज क्या है, स्टैटिक है तो इलेक्ट्रिक फील्ड, और चार्ज अगर मूव कर रहा है तो electric field as well as magnetic field दोनों क्रिएट कर सकता है। तो मैं डेफिनेशन आपको ये लिखूंगा जो थोड़ा सा स्टैंडर्ड है, ठीक है। It is intrinsic property of an object by virtue of, of which it produces या हम ये कह सकते हैं कि it experiences electric and magnetic field, चाहे जो भी बोल सकते हैं हम लोग, electric field and magnetic field. मैंने शॉर्ट में लिखा। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स, हिंदी मीडियम के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी मैं खुशखबरी बताना चाहता हूं कि आपके लिए भी मटेरियल्स हम गिवन notes में अवेलेबल है हिंदी मीडियम में, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। अगर कहीं होती है तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम जल्द से जल्द सॉल्व करूँगा। ठीक है, ये हमारी चार्ज की प्रॉपर्टी। तो अगर इसका हिंद आप समझे कि किसी ऑब्जेक्ट में क्या है, एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, निहित एक गुण है जो क्या होता है, किसी भी बॉडी में ये जब उपस्थित होता है तो ये क्या करता है, electric and magnetic field produce करता है, या किसी तरीके से ये इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में एक दूसरे इंटरैक्ट करता है, इस पर फोर्स लगता है। ठीक है, तो ये चार्ज हो गया। अब चार्ज को प्रॉपर्टीज हमें बतानी पड़ेंगी, हम बहुत डिटेल में बहुत बैक में नहीं जाना चाहते, लेकिन सब कुछ छोटा छोटा रिवाइज करना चाहता हूं। तो पहले हम लोग थोड़ा सा टाइप्स ऑफ चार्ज देख लें। तो types of charge, types of charge, first one is positive charge यानी धनावेश, और दूसरा हमारा negative charge. Positive charge and negative charge, इसको डिवाइड किया था सबसे पहले बेंजामिन फ्रैंकलिन ने कि चार्जेस की दो कैटेगरीज होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज। अलग अलग एक्सपेरिमेंट के थ्रू, कभी अंबर की रॉड पर फर का कपड़ा, इस तरीके का उन्होंने बहुत सारा एक्सपेरिमेंट आपने देखा होगा कि किया और चार्जेस की वैरायटी को बताया। तो चार्जेस पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज में कैटेगराइज करेंगे। बाद में मॉडर्न थियरी जब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का कॉन्सेप्ट आया तो देखा गया नहीं, वास्तव में चार्जेस दो तरीके के होती हैं। क्योंकि जो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बातें कही थी वो आ, सही निकली, तो उन्होंने क्या किया है कि जो आ, उस टाइम के साइंटिस्ट थे उन्होंने ऐसे ही पॉजिटिव नेगेटिव कैरी आउट कर लिया। तो पॉजिटिव चार्ज ना तो बहुत अच्छा है, नेगेटिव चार्ज ना तो बहुत बुरा है। हाँ, एक सिर्फ ये चार्ज की वेराइटीज़ हैं, यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ द चार्ज की। तो प्रॉपर्टीज ऑफ द चार्ज में मुख्यतः आप देखें तो बुक्स में आपको पांच तरीके की प्रॉपर्टीज़ देखने को मिलती हैं जिसमें हम लोग बात करेंगे। उसके बाद कुछ एडिशनल प्रॉपर्टीज़ भी मैं आपको लिखाऊंगा। तो सबसे पहले जो मैं प्रॉपर्टी बोलना चाहता हूं वो बोलना चाहता हूं आपको, लिखाना चाह रहा हूं interactive property. Interactive property, interactive property जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर हम क्या करें, पॉजिटिव चार्ज को पॉजिटिव चार्ज के पास ले जाएं तो यहाँ पे क्या होगा, उनके बीच में फोर्स कैसा होगा, रिपल्सन का होगा। रिपेल क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। अगर हम पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज यानी अपोजिट चार्ज को पास में लाएं तो हमें क्या मिलेगा, अट्रैक्शन का फोर्स मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके के जो कॉन्सेप्ट को हम इंटरैक्टिव प्रॉपर्टी बोलते हैं, मतलब कि ये आपस में कैसे इंटरैक्ट करते हैं। तो यहाँ आप इसको ऐसे लिख सकते हैं कि like charges repel each other and unlike charges attracts each other. ये सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से रिवीजन है। अब चूंकि हमें चार्जेस की जरूरत पड़ेगी गॉस लॉ में, Gauss's law में, that is why हमें थोड़ा सा यहाँ जानने की जरूरत है। हिडन सिलेबस आप मान सकते हैं, साइलेंट सिलेबस। ये आपकी पहली प्रॉपर्टी हो गई। अगर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स की बात करें तो लाइक चार्जेस मतलब एक समान आवेश जो होते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, यानी धन आवेश धन आवेश को प्रतिकर्षित करेगा और धन आवेश ऋण आवेश को आकर्षित करेगा, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा। तो ये आपकी क्या हो गई, इंटरैक्टिव प्रॉपर्टी। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ, और दूसरा मैंने जो प्रॉपर्टी का नाम रखा है वो है कंजर्वेशन प्रॉपर्टी। दूसरी जो प्रॉपर्टी है वो है कंजर्वेशन प्रॉपर्टी। कंजर्वेशन प्रॉपर्टी या हम इसे कह सकते हैं कि संरक्षण का गुण, संरक्षित गुण। ये क्या होता है कि अगर हम किसी आइसोलेटेड सिस्टम की बात करें, आइसोलेटेड कहने का ये मतलब है कि विलग निकाय जिसका बाहरी वर्ल्ड से कोई मतलब ना हो, है ना, जो ना तो अंदर की क्वांटिटीज बाहर जा पाए ना बाहर की क्वांटिटीज अंदर जा पाए। तो किसी आइसोलेटेड सिस्टम यानी विलग निकाय के लिए जो चार्ज क्या होता है, चार्ज की क्वांटिटी होती है वो कंजर्व होती है। दैट मीन्स चार्ज जितना पहले से रहेगा वही बाद में भी रहेगा, चार्जेस की वैल्यू चेंज नहीं होंगी। तो for isolated system charge is conserve, तो या आप टोटल चार्ज रिमेन्स कांस्टेंट ऐसे भी बोल सकते हैं, बट मैं छोटा लिख रहा हूं, चार्ज इज कंजर्व, यानी किसी विलग निकाय के लिए आवेश की मात्रा, आवेश की मात्रा नियत रहती है, दैट मीन्स कांस्टेंट रहती है। तो ये बात हो गई कंजर्वेशन की प्रॉपर्टी। दैट मीन्स चार्जेस कभी भी क्या होते हैं, वेरी नहीं करते हैं। हो सकता है आपको किसी पोजीशन पर चार्जेस की आपको कमी दिखे, तो ये यहाँ पे आप वेरी मतलब एक तरीके से आप अपने आप को डैम श्योर कर लीजिए कि जो चार्ज की कमी किसी पर्टिकुलर प्लेस पे हुई वो कहीं और अवेलेबल हुई है। तो ओवरऑल अगर आप यूनिवर्स पे देखेंगे तो चार्जेस क्या रहने वाली है, कंजर्व रहने वाली है। तो ये कंजर्वेशन की प्रॉपर्टी है, इसे आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, अदरवाइज आप notes डाउनलोड करके भी लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम प्रॉपर्टी देखते हैं, एडिटिव प्रॉपर्टी।
यानी योज्यता का नियम, योज्यता का गुण। इसका, इस नियम के तहत अगर आप किसी सिस्टम में टोटल चार्ज फाइंड करना चाह रहे हैं तो आप क्या कर लीजिए, जितने भी चार्जेस हैं उनका एल्जेब्रिक सम कर लीजिए। एल्जेब्रिक सम कहने का मतलब ये है कि चार्जेस जो होती हैं वो हमारी स्केलर क्वांटिटी होती हैं और स्केलर क्वांटिटीज एल्जेब्रिक सम को फॉलो करती हैं, यानी बीजगणितीय योग का पालन करती हैं। दैट मीन्स अगर आपको, जैसे मैं कह दूं कि आपको ऐड करना है four x plus two x minus two x, तो आप बहुत सिंपल तरीके से फोर टू सिक्स माइनस करके आप क्या बोल देंगे कि ये हमारा वैल्यू जो है वो फोर एक्स है। तो ये बीजगणितीय योग है जिसमें हमें प्लस माइनस की वैल्यूज को भी ध्यान देना होता है। तो ये बीजगणितीय योग है यानी एल्जेब्रिक सम है। तो अगर हम किसी सिस्टम में टोटल चार्ज फाइंड करना चाहें, जैसे मान लीजिए हमारे पास एक कोई क्यूब है और इसमें चार्जेस अवेलेबल जो हैं वो सिक्स टाइम ई है, पॉजिटिव में सिक्स टाइम ई है और निगेटिव में माइनस टू टाइम्स ई है और पॉजिटिव में थ्री टाइम्स ई है। तो अगर इन टोटल चार्ज सिस्टम में निकालने के लिए बोल दे तो हमें क्या करना है, टोटल चार्जेस को का मतलब गिवन चार्जेस का एल्जेब्रिक सम कर देना है, बीजगणितीय योग six E plus three E minus two E, यानी उनके रेस्पेक्टिव साइंस के साथ वैल्यू रखनी है। तो छः तीन नौ, नौ में से दो निकाल दीजिए तो सेवन टाइम्स ई। ये हमारा एडिटिव प्रॉपर्टी है और इसका भी आपको मटेरियल अवेलेबल है, आप वहां से इसको लिख सकते हैं, इसे आप अपने कॉपी में एग्जाम्पल के तौर पे बना सकते हैं। तो चाहे बोर होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ एक रिवीजन है। एक आपको जितनी भी अलग अलग बुक से खोज के निकाला गया है, मतलब संयोजित किया गया है, तो आपको एक ही जगह पे मिल रहा है जिसे आप थोड़े टाइम में रिवीजन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो हमारा है वो है क्वांटाइजेशन की प्रॉपर्टी, दैट मीन्स क्वांटीकरण का नियम, गुण कह सकते हैं, नियम कह सकते हैं। अब ये क्या है, क्वांटाइजेशन का मतलब होता है किसी चीज को बांटना, और कितना बांटना, स्मॉलेस्ट पार्ट में, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि आपको किसी सिस्टम में चार्जेस दी गई हैं और ये बोला गया कि आप उसमें क्या करिए, आप चार्ज को निकाल के दूसरे प्लेस पे रखिए और छोटे से छोटे चार्ज को निकाल के रखिए। ऐसे इसको समझ सकते हैं, जैसे मैंने इसमें कुछ चार्ज रख दिया क्यू, और मुझे इस दूसरे सिस्टम पर चार्ज ले जाना है इस तरीके से कि स्मॉलेस्ट यूनिट। जैसे अगर मान लीजिए हमारे पास क्या है कि कोई मटेरियल है, अब उसको हमें इसके यूनिट इकाई से, जैसे घर के लिए ईंट है तो ईंट अलग अलग ईंट को ले जाना, तो इसी तरीके से यहाँ से एक चार्ज को दूसरे चार्ज पर, मतलब इस टोटल चार्ज को इस, इस बॉडी पर ले जाना है, लेकिन इस तरीके से कि इसके स्मॉलेस्ट कैरियर से। तो हम देखेंगे क्वांटीकरण नियम के तहत यानी क्वांटाइजेशन के अकॉर्डिंग कि ये जब भी जाएगा तो इसका स्मॉलेस्ट जो चार्ज कैरियर होगा वो इलेक्ट्रॉनिक चार्ज कैरियर होगा। दैट मीन्स ये जब भी आप कोई चार्ज ले जा सकेंगे स्मॉलेस्ट, वो इलेक्ट्रॉनिक चार्ज के इक्वल होगा। तो ये टोटल चार्ज किसके इक्वल होने जाने वाला है, इस चार्ज के इंटीग्रल मल्टीपल यानी पूर्णांक गुणज में। दैट मीन्स आपका ये चार्ज हो सकता है plus two three, that means आप ऐसे लिख सकते हैं two E, three E, four E, जब भी होगा इलेक्ट्रॉनिक चार्ज के मल्टीपल में होगा। और यही आपका क्वांटाइजेशन की प्रॉपर्टी है। That means Q is equal to N times E. तो एन क्या हो सकता है इसमें, N zero one two three so on, इस तरीके से नंबर हो सकता है। Either it may be positive और इन नेगेटिव, चाहे आप इसे पॉजिटिव बोल सकते हैं चाहे नेगेटिव। नेगेटिव क्या है कि अगर माइनस चार्ज में है तो, तो वो माइनस की साइन कैरी करेगा। तो इसे आप कैसे लिख सकते हैं कि total charge of the system will be equal to the total charge of a system will be equal to the will be equal to the integral multiple of multiple of electronic charge. Electronic charge that means electron या प्रोटॉन पर, एक इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन पर चार्ज कितना होता है, वो होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो ये बच्चे, ये हमारा क्वांटाइजेशन की प्रॉपर्टी रहा जिसे हम अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। अब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ। हाँ, यहाँ ये ध्यान देने की जरूरत है कि कभी भी चार्जेस को हम इलेक्ट्रॉन के आ, मतलब E by two, E by three इस टाइप का नहीं कर सकते, फ्रैक्शन फॉर्म में नहीं लिख सकते। जब भी लिखेंगे कंप्लीट नंबर में, पूर्णांक गुणज यानी इंटीग्रल मल्टीपल। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगर कोई कहीं लैंग्वेज छूट जा रहा है तो आप उसके लिए आ, मेरे notes को देख सकते हैं। मैं notes अपने हैंड रिटन notes आपको अवेलेबल करा रहा हूं, आप उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो है वो है इनवेरिएंट प्रॉपर्टी। इनवेरिएंट प्रॉपर्टी क्या है, उसके लिए पहले हमें थोड़ा सा रिलेटिविटी थियरी को समझने की ज़रूरत है। आपने पढ़ा कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को क्या किया जाए, मूव कराया जाए और स्पीड ऑफ लाइट के कंपैरिजन में मूव कराया जाए तो उसके डायमेंशन में, उसके लेंथ, मास और वॉल्यूम में चेंजेस आते हैं। तो क्वेश्चन ये अराइज हुआ कि अगर चार्ज भी किसी मास की या किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी है तो क्या अगर हम क्या कर रहे हैं, किसी ऑब्जेक्ट को मूव करा रहे हैं तो उस पर जो चार्ज है, जो उस पर अवेलेबल चार्ज है, क्या उसकी मात्रा में कोई चेंज आता है? तो आंसर है नहीं। यानी किसी ऑब्जेक्ट पर अगर जो टोटल मास, टोटल चार्ज है वो रेस्ट पे या मोशन में दोनों क्या होने वाला है, सेम होने वाला है। यानी charge is a invariance quantity, invariant quantity, that means The value of the charge on a system is same either body is at rest or in motion. Then आप इसे लिख सकते हैं द टोटल द charge या amount of the charge will be same whether the body is rest or motion. तो इसको एक एक सिंपल भाषा में हम लोग थोड़ा सा कम शब्दों में कह सकते हैं कि charge is free from relativistic effect, यानी जो वेलोसिटी के कारण किसी क्वांटिटी में चेंज आना होता है उसे हम लोग रिलेटिविस्टिक इफेक्ट बोलते हैं। अगर इसको हम बोलें तो ये क्या है, ये फ्री फ्रॉम रिलेटिविस्टिक इफेक्ट है, यानी इस पे वेलोसिटी या मोशन का कोई भी इफेक्ट नहीं होने वाला, चाहे आप बॉडी को रेस्ट में रख दे उस पर चार्ज क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है जैसा कि वो मोशन में रहने वाला है। तो अगर आप इसे हिंदी में चाहें तो लिख सकते हैं कि आवेशों की मात्रा गति पर निर्भर नहीं करती, वस्तु के गति को, वस्तु के गति पर निर्भर नहीं करती। तो ये रही बात इनवेरिएंट प्रॉपर्टी की। चलिए कुछ मुख्य बातें और इसमें हम थोड़ा सा ऐड करना कर देना चाह रहे हैं कि अगर क्वेश्चन ये उठता है कि चार्ज विदाउट मास एग्जिस्ट करता है कि नहीं, तो आंसर है नहीं। चार्ज हमेशा किसी बॉडी पर अवेलेबल होता है। अगर आप डेफिनेशन देखें तो आपने लिखा कि charge is the property of an object. Object है तो उसका मास होगा, दैट मीन्स अगर मास नहीं है तो ऑब्जेक्ट नहीं है, और ऑब्जेक्ट नहीं है तो चार्ज नहीं है। तो charge without mass does not exist, charge without mass does not exist. चलिए ये बात हमको समझ में आ गई। दूसरा ये कि अगर किसी हम चार्ज को क्या करें, एक्सिलरेट करें। देखिए चार्ज अगर क्या है, स्टेशनरी है तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। अगर चार्ज मूव कर रहा है कांस्टेंट वेलोसिटी से, तो पहले तो चार्ज मूव कर गया तो इलेक्ट्रिक करंट कैरी कर गया और electric current magnetic field produce करता है। उसके बाद आती है कि चार्ज को अगर हम मोशन में फिक्स रखें तो ये कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। अगर हम चार्ज को एक्सेलरेटेड कर दें तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। ये बातें हमें कुछ ध्यान देने की जरूरत है। और साथ ही साथ अगर हम चार्ज को एक्सेलरेटेड कर रहे हैं तो एक्सेलरेटेड चार्ज हमेशा एनर्जी रेडिएट करता है। तो लिख सकते हैं, अगर इसे हिंदी में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, बिना द्रव्यमान के आवेश संभव नहीं है। चलिए अब आते हैं हम इस अगली प्रॉपर्टी पर कि एक्सेलरेटेड charge radiates energy, यानी त्वरित आवेश ऊर्जा उत्सर्जित करता है। चलिए अब इसको अपने कॉपी में लिख लीजिए। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। charge के बारे में हम लोगों ने जान लिया, अब हम लोग charge distribution के बारे में जानेंगे, क्योंकि हमें अगर गॉस लॉ यूज़ करना है, गॉस लॉ के एप्लीकेशंस करने हैं, तो उसमें एप्लीकेशन में charge distribution का नॉलेज हमें अच्छे से होना चाहिए। तो नेक्स्ट हमारा जो हेडिंग होगा ये इंपॉर्टेंट होगा। थोड़ा सा यहाँ पे एक छोटे छोटे पॉइंट्स भी नोट कर लेते हैं। फिलहाल यूनिट की बात अगर कर ले तो अच्छा है। हम अगर हमने charge पढ़ी है तो यूनिट भी पढ़ लेना जरूरी है। यूनिट ऑफ charge क्या होती है? SI unit, as usual SI unit आपकी कूलम्ब होती है। और सीजीएस यूनिट इसका अगर आप देखें तो बड़ा इंटरेस्टिंग है, सीजीएस यूनिट इसका ईएसयू होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट। दूसरा हम इसी को फ्रैंकलिन भी बोलते हैं, ध्यान से देखेंगे ईएसयू और फ्रैंकलिन, इन दोनों को सेम हम मान सकते हैं, जैसा कि आपको बुक्स में देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे one coulomb is equal to three into ten to the power nine E S U होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट। अच्छा, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट को स्टेट कूलम भी बोलते हैं, यानी इसको हम स्टेट कूलम भी बोलते हैं, स्टेट कूलम। ध्यान से, ये ESU इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट, जिसको हम स्टेट कूलम भी बोलते हैं या फ्रैंकलिन भी बोलते हैं या शॉर्ट फॉर्म में ईएसयू। यानी अगर मैं इसको फुल फॉर्म करूं तो इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट। तो ये आप याद रखिएगा, ये सीजीएस सिस्टम है, ये सीजीएस सिस्टम है, गॉसियन सिस्टम भी बोलते हैं, सीजीएस सिस्टम को गॉसियन सिस्टम भी बोलते हैं। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं और बात करते हैं अच्छा, उससे पहले एक और चीज़ <laughs> याद आते जा रहा है, मुझे लग रहा है कोई भी चीज़ छूटे नहीं, आपकी इस कॉपी में सब कुछ अवेलेबल हो from class nine to up to the class education, graduation, sorry graduation की सारी क्लासेस तक हमारी क्या हो, notes अवेलेबल होना चाहिए। तो ऐसे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है हमारा डायमेंशन, है ना, डायमेंशन भी हमें देखना होता है। तो डायमेंशन देख लें, देखिए डायमेंशन के लिए हमारे पास सात जो एसआई यूनिट में मेंशन फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं, हम उसी के टर्म्स में लिखेंगे। तो उसमें आप देखिए आवेश को यानी चार्ज को फंडामेंटल यानी मूलभूत राशि नहीं माना गया है, तो ये किसी हेल्प से निकलेगा। तो हम किस कैसे निकालेंगे, Q is equal to I is equal to Q by T, यानी इलेक्ट्रिक करंट के टर्म्स में। तो Q क्या है, I into T. I देखिए इलेक्ट्रिक करंट हमारा सात फंडामेंटल क्वांटिटीज में एक हमारा इलेक्ट्रिक करंट है, टाइम भी है, तो ये होगा आपका एटी। तो Q जो होता है उसका डायमेंशन एटी होता है। अब हम लोग आते हैं अपने टॉपिक पर, distribution of charges. Distribution of the charges यानी आवेशों का वितरण, आवेशों का वितरण। यानी अगर हम किसी सिस्टम में आवेशों यानी चार्ज का अगर हम देख रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन देख रहे हैं, तो वो दो तरीके का होता है, मेनली दो तरीके का होता है। एक होता है discrete charge distribution, एक होता है continuous charge distribution. यानी अगर हम हिंदी में बोलें तो असतत आवेश वितरण और दूसरा होता है सतत आवेश वितरण। दोनों में फर्क क्या है? फर्क सिर्फ हम जैसा मैं समझता हूँ डिस्क्रीट या कंटिन्यूअस के लिए किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन में हमें ये देखना होता है कि उनके बीच का डिस्टेंस। फॉर एग्जाम्पल अगर हम किसी कमरे में कॉर्नर पे अगर हम चार्जेस रख देते हैं तो हम उनके बीच का डिस्टेंस जो है वो निकाल सकते हैं किसी भी तरीके से, डायरेक्ट मेजर कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें आ, किसी वायर में चार्जेस के बारे में, तो वहाँ चार्जेस कैलकुलेट करना या निकालना बहुत टफ होगा। तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन को हम continuous charge distribution बोलेंगे। यानी एक सीधी सी भाषा में बोलें कि अगर चार्जेस के बीच का डिस्टेंस अगर हम मेजर कर पा रहे हैं तो उसे हम discrete charge distribution बोलेंगे, और चार्जेस के बीच का डिस्टेंस अगर हम मेजर नहीं कर पा रहे हैं, डायरेक्ट मेजर नहीं कर पा रहे हैं, तो उसे हम continuous charge distribution बोलेंगे। तो सिंपल सा अगर हम बात करें तो दो तरीके का होता है ये हमारा, एक होता है discrete, discrete charge distribution यानी अगर बोले हिंदी में तो असतत आवेश वितरण, और दूसरा होता है continuous charge distribution यानी सतत आवेश वितरण। ठीक है, तो discrete charge distribution आपको डेफिनेशन आपको notes में मिल जाएगा, आप उसमें देख सकते हैं, मैं आपको अच्छे से समझा दे रहा हूं। जैसे मान लीजिए पहले हम डिस्क्रीट की बात करें तो डिस्क्रीट में अगर हम देखिए, अगर किसी स्क्वायर के कॉर्नर पर चार्जेस रखें, सपोज कर लो ये चार्जेस रखे गए हैं, ये Q1 है, ये Q2 है, ये Q3 है, ये Q4 है। तो यहाँ पे देखिए अगर इनके बीच का डिस्टेंस कुछ a है तो स्क्वायर पे या अगर रेक्टेंगल है तो दो चार्जेस के बीच का डिस्टेंस हम कैलकुलेट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन को हम discrete charge distribution बोलेंगे, यानी असतत डिस्ट्रीब्यूशन। इसी तरीके से किसी क्यूब के कॉर्नर्स पर चार्जेस रख दीजिए, ये मान लीजिए, ये मान लीजिए, ये मान लीजिए, इस तरीके से सभी कॉर्नर्स पर चार्जेस मान लीजिए। तो यहाँ पर हम चार्जेस के बीच का डिस्टेंस निकाल सकते हैं, इसलिए इसको हम discrete charge distribution बोलेंगे। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम कंटिन्यूअस में है। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं continuous charge. तो देखिए continuous charge distribution यानी सतत आवेश वितरण। तो सतत आवेश वितरण क्या है? यानी अगर चार्जेस के बीच में डिस्टेंस कंसीडर ना किया जा सके, मेजर ना किया जा सके, तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन को हम continuous charge distribution बोल सकते हैं। तो ऐसे लिख लीजिए शॉर्ट फॉर्म में, if the distance between the charges, if the distance between the charges cannot be calculated directly, then such distribution। अब आपके लिए ये टाइम थोड़ा सा लेंदी होता होगा कि ये टाइम मैं लिख रहा हूँ, बट चूंकि हमारे पास इतना टेक्नोलॉजी नहीं है तो हम इसी से काम चला रहे हैं। Continuous charge distribution.
यानी if the distance between the charges cannot be calculated directly then such distribution is called continuous charge distribution. यदि आवेशों के बीच का दूरी डायरेक्ट तरीके से निकाल नहीं सके तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन को हम continuous charge distribution कहते हैं। एग्जाम्पल हमारा है जैसे वायर है या किसी स्फीयर पर चार्जेस अवेलेबल हैं, तो ये सब क्या हैं, continuous charge distribution हैं। ठीक है, अब continuous charge distribution तीन तरीके का होता है। तो मैं यहाँ पे continuous C surface S charge distribution, ठीक है, तो C S D charge continuous charge distribution करके मैं इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं। एक आपका है लाइन charge distribution, दूसरा है हमारा surface charge distribution. मैं सिर्फ लिख रहा हूं लाइन charge surface charge, हालांकि यहाँ पे मुझे डिस्ट्रीब्यूशन भी लिखना चाहिए इसलिए मैं पूरा करता हूं। और नेक्स्ट है आपका volume charge distribution. अच्छा, इसका हिंदी आप देखें तो लाइन चार्ज को हम लोग बोल सकते हैं रेखीय आवेश वितरण, और surface charge यानी सतही आवेश वितरण, और ये वॉल्यूम यानी आयतनी आवेश वितरण। तो ये इनके हिंदी वर्जन है। अब इसका मैं शॉर्ट फॉर्म ले रहा हूं क्योंकि मुझे बार बार यूज करना पड़ेगा, तो मैं इसको लिख लूंगा एल सी डी यानी लाइन charge distribution. इसको मैं लिखूंगा surface charge distribution, इसको लिखूंगा volume charge distribution. समय बचाने के लिए ये किया जा रहा है। चलिए बारी बारी से सबको डिस्कस करते हैं। ये सिर्फ आपके लिए रिवीजन है, आपने जरूर इसको पढ़ा होगा और आप जानते भी होंगे, लेकिन मेरे ख्याल से एक रिवीजन हो जाए तो अच्छा है। तो बात करते हैं पहले यानी लाइन charge distribution. ये क्या होता है, अगर किसी वायर पे या किसी लंबे रॉड पर अगर हम चार्जेस दे दें तो चार्जेस का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो उस तरीके से होगा कि उसे हम एक लाइन नुमा मान सकते हैं। इसलिए ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन को हम लाइन charge distribution बोल सकते हैं। यानी charge given to a wire और rod is distributed like a line, so it is known as line charge distribution. ठीक है, अब जहां पे लाइन charge distribution है वहां पे हमें जानना होगा कि उसके पर यूनिट लेंथ में कितना चार्ज है, जिसको हम लाइन charge density भी बोलते हैं, रेखीय आवेश घनत्व। तो हमें पहले हम लोग इसको लिख लें, charges on wire rod etcetera, ये लाइन charge distribution आता है। यानी किसी तार अथवा बेलन, लेकिन बेलन हमारा बहुत ल-, या रॉड लिख देता हूं, चलिए रॉड, ठीक है। पर जो चार्जेस, अ, अवेलेबल होते हैं पर आवेश, उसे हम लाइन charge distribution बोलते हैं। यानी अगर किसी वायर की बात करें, इस पे जो चार्जेस हैं ये लाइन charge distribution हो सकता है, या किसी लंबे से रॉड पे या पतले रॉड पर जो चार्जेस अवेलेबल है उसे हम लाइन charge distribution बोल सकते हैं। अब इसके हर यूनिट वॉल्यूम, हर यूनिट लेंथ पर, यानी पर यूनिट लेंथ पर कितने चार्जेस हैं उसको हम लाइन charge density बोलते हैं। तो हमें जो अगला जानना है वो line charge line charge density, या इसका दूसरा नाम होता है linear charge density, जिसे हम रेखीय आवेश घनत्व भी कहते हैं, रेखीय आवेश घनत्व। तो रेखीय आवेश घनत्व क्या होता है, यानी चार्ज पर यूनिट लेंथ, इसे हम लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो लैम्डा क्या होता है, चार्ज अपॉन लेंथ, सिंपल। या इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं इंटीग्रल, डिफरेंशियल फॉर्म में, D Q upon D L. तो इसका यूनिट क्या होगा, इसका यूनिट आप देखिए, चार्ज और लेंथ से मिलके बना हुआ है, तो लैम्डा की यूनिट जो होगी वो हो जाएगी कूलम पर मीटर। डायमेंशन क्या होगा, कूलम का 80 हुआ और इसका length that means L minus one eighty, ये इसका डायमेंशन हो गया। अब हम बात करेंगे अगर हमें टोटल चार्ज निकालना हो तो हम क्या करें, हम ऐसा कर लें, हमें क्यू डी क्यू मतलब लाइन charge distribution दिया, उसकी हेल्प से हम टोटल चार्ज निकालना चाह रहे हैं, तो D Q is equal to क्या लिख सकते हैं, D Q is equal to lambda times D L लिख सकते हैं, या किसी डी एल लेंथ पर चार्ज देगा। अब इसको हमें टोटल चार्ज निकालना है तो हम एज यूजुअल इसे इंटीग्रेट कर दें, तो ये क्या हो जाएगा, लैम्डा टाइम्स डी एल। और अगर हमारा वायर क्या है, मान लो वायर हमने क्या कर दिया, सर्कल बना दिया, वायर का लूप बना दिया, तो हमें यहाँ पे क्लोज लाइन इंटीग्रल लेना पड़ेगा। तो इसे हम यहाँ पे सर्कल लगा देंगे, जो इंटीग्रेट क्या दिखा रहा है, क्लोज लाइन इंटीग्रल। एल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, लाइन इंटीग्रेशन। ये आपको टोटल चार्ज देगा। तो ये रही बात लाइन charge distribution से रिलेटेड, यानी linear charge density से रिलेटेड। इससे ज़्यादा अब इसको, अ, ध्यान देने की जरूरत नहीं है, इट इज़ इनफ। अब हम लोग आगे चलते हैं।
इसी तरीके से हम लोग बात करेंगे सरफेस चार्ज की, सरफेस charge distribution की, या मैं इसे शॉर्ट फॉर्म में चाहूं तो लिखूं सरफेस charge distribution, सतही आवेश वितरण, ठीक है। तो अगर किसी सपोज कर लीजिए प्लेट पर, ये सपोज कर लीजिए हमारा प्लेट है, अगर मैं इस पर चार्जेस दे दे रहा हूं तो ऐसे charge distribution को सरफेस charge distribution बोलेंगे। या अगर कोई मेटेलिक बॉडी है, मेटेलिक स्फीयर है सपोज, सपोज करिए, तो अगर मैं इस पर चार्जेस देता हूं तो पूरे चार्जेस इसके सरफेस पर अवेलेबल होंगे, तो ये charge distribution आपका सरफेस charge distribution हो सकता है। यानी किसी भी बॉडी के जब सतह पे आवेश अवेलेबल होते हैं, उसके सरफेस पर चार्जेस आ जाते हैं, तो ऐसे charge distribution को हम लोग सरफेस charge distribution का नाम देते हैं। यानी सिंपल सा charge, charges on surface of the body, मैं सिंपल डेफिनेशन आपको notes में थोड़ा डिटेल डेफिनेशन मिलेगा, ये आपके लिए अभी के लिए है। Charge, charges on surface of the body is defined as surface charge distribution. अब सरफेस charge distribution यानी किसी सरफेस पर चार्जेस अवेलेबल हैं तो उसके पर यूनिट एरिया पर कितना चार्ज होगा, इसे हम लोग सरफेस चार्ज density का नाम देंगे। यानी सतही आवेश घनत्व, किसी सत, आवेश एरिया पर कितना चार्ज अवेलेबल है, ठीक है। तो इसको हम लोग सिग्मा से डिनोट करते हैं। ये हमारा सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज density, सतही आवेश घनत्व। इसको हम कैसे फाइंड करेंगे, चार्ज अपॉन एरिया। अगर हम चार्ज, गिवन चार्ज को यानी सरफेस पर जो चार्ज है उसे टोटल एरिया से डिवाइड कर दें तो हमें सिग्मा मिल जाएगा। अगर हम इसका स्मॉल एलिमेंट निकालना चाहें किसी स्मॉल रीजन में, तो ये डी क्यू यानी स्मॉल चार्ज, डी एस यानी यहाँ पे डी एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं एरिया को, डी एस। ओके, अब अगर हमें टोटल चार्ज निकालना हो तो हम क्या करेंगे, D Q is equal to total charge के लिए D Q is equal to क्या होने वाला है, सिग्मा टाइम्स डी एस। ये हमारा स्मॉल रीजन में चार्ज देगा, लेकिन हमारा इंटरेस्ट टोटल चार्ज में है तो इसे इंटीग्रेट कर देंगे। तो सपोज कर लेते हैं डी क्यू का इंटीग्रेशन क्यू आने वाला है, यानी टोटल चार्ज क्यू होने वाला है, और ये आपको मिलेगा इंटीग्रेशन डी एस। यहां से आपको टोटल चार्ज मिल जाएगा using the surface charge density. चलिए अब इसका यूनिट क्या होगा, यूनिट होगा चार्ज अपॉन एरिया का यूनिट रखेगा, that means coulomb per metre square. और डायमेंशन क्या होगा भाई, सिग्मा का डायमेंशन आपका L minus two A T.
ये हो गया सरफेस। अब हम लोग बात करेंगे volume charge distribution की, यानी volume charge distribution की। तो अगर सपोज कर लीजिए आप जिस कमरे में बैठे हैं उस कमरे में सारे वॉल्यूम में क्या हो जाए, जो ये वेकेंट स्पेस है उसमें भी चार्जेस आ जाएं, तो ऐसे charge distribution को हम volume charge distribution कह सकते हैं। जैसे ये हमारा मान लीजिए ये क्यूब है, इसके वॉल्यूम में, इसके इनसाइड में अगर चार्जेस अवेलेबल हो गई तो ऐसे charge distribution को हम volume charge distribution का नाम देते हैं। तो हम कह सकते हैं charges, short definition, charges available in the volume of the system, volume of the body भी कह सकते हैं, is is called volume charge distribution, जिसे हम आ, हिंदी में बोलें किसी वस्तु के, किसी निकाय के आयतन में उपस्थित आवेश को या आवेशों के वितरण को volume charge distribution कहते हैं, आवेश आयतनिक आवेश वितरण कहते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग इसका density देख लेते हैं, यानी volume charge density, per unit volume charge कितना अवेलेबल है, इसे हम लोग रो से डिफाइन करते हैं। volume charge density है आपका, इसको हम लोग बोलते हैं D Q over D V, यानी charge अपॉन वॉल्यूम, आवेश बटा आयतन। अब अगर हमें इससे टोटल charge निकालना है तो हमें क्या करना होगा, D Q is equal to rho D V करना होगा, और टोटल charge के लिए हमें इसे इंटीग्रेट करना होगा तो इंटीग्रेशन रो डी वी आ जाएगा। अगर हमारा यहाँ पर हमें मेंशन करना होगा कि हमने यहाँ पे volume charge volume integration करना है। अच्छा, इसका यूनिट क्या होगा, यूनिट हमारा रो का, आप देखिए charge अपॉन वॉल्यूम है, that means coulomb upon metre cube, यानी कूलम पर मीटर क्यूब, और इसका dimension L three A T हो जाएगा। तो ये कुछ बातें इससे रिलेटेड हो गई।
चलिए आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये वीडियो लेक्चर इंटरेस्टिंग रहा होगा। एक तरीके से हमने गॉस लॉ के लिए जो बेस ज़रूरत है वो हमने रिवीजन कर लिया, हमारी कॉपी में इंपॉर्टेंट notes भी आ गया। इससे भी क्वेश्चंस हमारे सामने आ सकते हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन का टाइमिंग है और इसके अकॉर्डिंग टाइमिंग छोटे क्वेश्चंस आने वाले हैं और ट्रिकी क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो ये क्वेश्चंस इससे भी आप उम्मीद कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को आप वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा के लोगों के बीच में पहुँच पाएँ। और आपके लिए जो भी प्रॉब्लम्स आएंगी फिजिक्स से रिलेटेड वो हम आपको सोल्यूशन सहित आपको प्रोवाइड कराएंगे, ये हमारा आपसे वादा है। बने रहिए Mishra Education के साथ। धन्यवाद।